आज का अपना टॉपिक है अपने टंग की histology. और सबसे पहले अपने माइंड में ये क्वेश्चन आता है कि यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन में अपन कैसे पता करेंगे कि अपनी टंग की स्लाइड है। तो यार यहाँ पे आप देखो, इधर मैं आपको ट्रिक बताता हूँ। तो इसकी बेस्ट ट्रिक मैं बताऊं, कभी भी आपको अपने histology की स्लाइड में पेपिलियास दिखे ना, तो आप तुरंत बोल देना सर वो अपने टंग की स्लाइड है, क्योंकि यार अपन को पता है जो अपना टंग है उसमें एक्चुअली में प्रेजेंट अपनी रहती है पेपिलियास, और उन पेपिलिया में अपने प्रेजेंट रहते हैं टेस्ट बड। तो कभी उन पेपिलिया में अपने प्रेजेंट रहते हैं टेस्ट बड। तो ये वाली जो मेरी histology की स्लाइड है ना, ये अपनी टंग की histology की स्लाइड है। ये अभी अपन देख रहे हैं टेन एक्स पे। तो कभी आपको इस तरीके से टेन एक्स व्यू में अपनी सबसे आउटर मोस्ट सरफेस है ना, अगर उसमें इस तरीके से एलिवेटेड स्ट्रक्चर दिखे जिन्हें अपन बोलते हैं पेपिलियास, तो आप तुरंत बोल देना सर ये अपनी टंग की histology की स्लाइड है। तो ये अपनी है ट्रिक। उसके बाद ये आती है, उसके बाद अब अपन देखते हैं सर ये पेपिलिया कैसे दिखते हैं। तो यार मेनली मैं आपको बताऊं, अपन देखेंगे तीन टाइप्स के अपने पेपिलियास। तो अभी आप इसको देख रहे हो अपने फोर्टी एक्स में। मेनली पेपिलिया वगैरह देखने के लिए अपन को पावर बढ़ानी पड़ेगी, और जब आप फोर्टी एक्स में अपनी आउटर सरफेस देखोगे ना, तो आपको बिल्कुल क्लियरली दिखेगा ये जो अपने पेपिलिया है ना, जिसके शार्प एंड है, वो है अपना फिलीफॉर्म पेपिलिया। और मैं आपको बताऊं अपनी टंग में सबसे ज्यादा प्रेजेंट होते हैं ये फिलीफॉर्म पेपिलिया। और फिलीफॉर्म की एक और खास बात है कि फिलीफॉर्म पेपिलिया में कोई भी टेस्ट बड नहीं होता। अगर मैं और जूम करूं तो तुम्हें क्लियरली दिखेगा इसमें कोई भी टेस्ट बड प्रेजेंट नहीं है। तो जो फिलीफॉर्म पेपिलिया रहता है उसमें अपना कोई भी टेस्ट बड नहीं है, और वो अपना रहता है शार्प एंड। और सबसे ज्यादा अपनी बॉडी में और सबसे ज्यादा अपने टंग में फिलीफॉर्म पेपिलिया ही प्रेजेंट होता है। फिर अपन आते हैं दूसरे पेपिलिया पे। तो ये वाला जो पेपिलिया है ना, जिस जो आपका थोड़ा ओवल एंड है जिसकी, उसे अपन बोलते हैं सर्कमवेलेट पेपिलिया। और ये जो सर्कमवेलेट पेपिलिया है ना, मैं आपको अगर और अच्छे से दिखाऊं तो ये वाली स्लाइड में आपको दिखेगा। तो ये जो सर्कमवेलेट पेपिलिया है, सबसे पहले वो इस फिलीफॉर्म पेपिलिया से साइज में होता है लार्जर। उसके अलावा ये आप उसका शेप देखो, ये अपना होता है ओवल शेप का, ये आपको दिख पा रहा है ना।
और इस सर्कमवेलेट पेपिलिया में अगर आप इस साइड में देखो व्हाइट से, ये अपने एक्चुअली में यहाँ पे प्रेजेंट है टेस्ट बड्स। ये आपको दिख पा रहा है ना, मैं आपको कैसे रेड से दिखाता हूँ, ये आप देखिए, ये आपको क्लियरली दिख पा रहा होगा। तो ये अपने एक्चुअली में टेस्ट बड्स प्रेजेंट है अपने सर्कमवेलेट पेपिलिया पे, और वो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देता है। और यार सर्कमवेलेट पेपिलिया को आप यहाँ पे और अच्छे से देख लो, ये आपको कितना क्लियरली दिख पा रहा है ना, ये अपना ओवल एंड, और इसके साइड में यहाँ पे आपको ये कुछ दिख रहे हैं टेस्ट बड्स। तो ये अपना है सर्कमवेलेट पेपिलिया। और इस सर्कमवेलेट पेपिलिया के अलावा यहाँ पे एक और पेपिलिया प्रेजेंट रहता है, उसे अपन बोलते हैं फंगीफॉर्म पेपिलिया। फंगीफॉर्म पेपिलिया के बारे में मैं आपको बताऊं, अपनी पूरी टंग की मार्जिन में ये एक्चुअली में एक तो प्रेजेंट रहता है। दूसरी बात ये, ये भी अपना कैसा है, ओवल एंड है, आप देख पा रहे हो ना, ये भी अपना एक तो ओवल एंड का होता है। फिर मेनली डिफरेंस क्या होता है इस फंगीफॉर्म में और सर्कमवेलेट पेपिलिया में, तो यार मेन डिफरेंस तो साइज का है। सर्कमवेलेंट सबसे बड़े साइज के होते हैं। दूसरी चीज ये, अगर मैं आपको यहाँ पे जूम करूं तो तुम्हें दिखाई देगा, ये जो सर्कमवेलेट पेपिलिया है ना, उसके ऊपर ढेर सारे टेस्ट बड्स लगे रहते हैं। मैं आपको फिर से दिखाऊं, ये आप देखो, तो सर्कमवेलेट पेपिलिया में टेस्ट बड्स की क्वांटिटी जो है ज्यादा होती है, आप 40x करके देखना माइक्रोस्कोप में। वहीं अगर अपन बात करें अपने फंगी फॉर्म पेपिलिया में, तो इसमें क्या होता है, टेस्ट बड की अपनी क्वांटिटी थोड़ी कम होती है, लेकिन ये दोनों अपने होते हैं ओवल एंड के। तो आप अगर यहाँ पे देखो तो तुम्हें क्लियरली दिख पाएगा, ये देखो, ये अपना शार्प एंड वाले जो है ना, ये अपने हैं फिलीफॉर्म, और ये अपना एक ओवल एंड सा दिख रहा है, ये अपना है फंगीफॉर्म पेपिलिया। तो ये मैंने सारे आपको पेपिलिया बता दिए, और मैंने आपको इसकी ट्रिक्स भी बताई कि आपको किस तरीके से यूनिवर्सिटी एग्जाम में पता लगाना है। अब अपन और स्लाइड देखते हैं, यहाँ पे देखो आप, तो ये अपनी पूरी टंग की स्लाइड है। तो कभी आपको अपनी हिस्टोलॉजी की स्लाइड में इसकी आउटर मोस्ट सरफेस में, सबसे ऊपर वाली सरफेस में अगर इस तरीके से पेपिलियास दिखे ना, तो आप तुरंत बोल देना सर वो अपनी टंग की स्लाइड है। उसके बाद तुम क्या करना, कंफर्म करने के लिए उसे और जूम करना 40x में, तो तुम्हें और अच्छे से क्लियरली ये पेपिलिया दिखेंगे। तो एग्जामिनर क्या करता है, आपसे इन पेपिलियास का शेप और डिटेल में पूछ लेता है वाइवा क्वेश्चन में। तो मैंने आपको बता ही दिया कि इनके शेप कैसे होते हैं। फर्दर और अगर अपन डिटेल में जाएं अपने टंग की एनाटॉमी में, तो इसके आउटर मोस्ट सरफेस पे तो अपने पेपिलियास प्रेजेंट है। उसके अलावा अपन को पता है अपने टंग में प्रेजेंट होती हैं इंट्रिंसिक मसल, तो इन पेपिलिया के जस्ट नीचे अपने प्रेजेंट है मसल के बंडल्स, और इन मसल के अलावा कुछ यहाँ पे ग्लैंड भी प्रेजेंट है जो कि अपना सीरस फ्लूइड सिक्रेट करवाएंगे।
वो अपने ये हैं सीरस ग्लैंड और कुछ इसमें म्यूकस ग्लैंड भी प्रेजेंट है। तो यार ये मैंने आपको पूरा टंग की एनाटॉमी बता दी। और तुम अब क्या करो, मेरे ये जो नोट्स हैं उसका स्क्रीनशॉट ले लो और वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को लाइक करना, मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरी वीडियो को तुम शेयर कर सकते हो। और यार मैं आपको बताऊं, इसकी जब तक तुम प्रैक्टिस नहीं करोगे ना तो मैं histology की स्लाइड अच्छे से समझ में नहीं आएंगी। मैंने तुम्हें ट्रिक्स बता दी और यहाँ पे तीन चार स्लाइड भी दिखा दी अपनी, लेकिन उसके अलावा तुम जब भी histology लैब में जाओ ना तो अपनी इन ट्रिक्स की प्रैक्टिस करा करो कि कैसी स्लाइड कौन सी दिख रही है और आप इनको डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। तो आपको इनकी प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी। तो thanks for watching and keep learning.